हेलो फ्रेंड्स, मैं shweta अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे खस्ता समोसे। तो समोसे सभी के फेवरेट होते हैं फ्रेंड्स। आज हम जो समोसे बनाएंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे। I hope आपको मेरी रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलें और बेल घंटे को भी दबाना ना भूलें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमने ली है ये मैदा। मैदा हमने ली है आधा किलो। ये फूल मैदा है। मैदा को हमने अच्छे से छान लिया है और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच इसमें हम डालेंगे नमक और मोयन के लिए हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। अगर आप सर्दियों में समोसे तैयार कर रहे हैं तो आप रिफाइंड ऑयल का ही यूज करें। गर्मी में आप घी का भी यूज कर सकते हो, रिफाइंड ऑयल का भी। सर्दी में घी का यूज करने से आटे में गांठें पड़ जाती हैं। मोयन को अच्छे से हमने मैदा में मिला लेना है और उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते हुए हम सॉफ्ट आटे को गूंथ लेंगे। आटा हमने ना तो ज़्यादा टाइट रखना है ना ही ज़्यादा मुलायम रखना है, मीडियम ही हमने मैदा से आटा तैयार करना है। एक बार हम मैदा का आटा तैयार करके उसको थोड़ी देर ढक के रख देंगे। इससे जो हमारा मैदा का आटा एकदम परफेक्ट तैयार हो जाएगा। और 10 मिनट के बाद हम आटे को फिर से गूंथ देंगे। समोसे की स्टफिंग के लिए हमने आलू को तैयार कर लिया है फ्रेंड्स, इस तरह से। और अब इसमें हम मिलाएंगे हमारे मसाले। तो कढ़ाई को हमने चूल्हे के ऊपर रख दिया। इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तेल के गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे जीरा और 2 चम्मच साबुत धनिया और 1 चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर 2 चम्मच, लगभग 2 चम्मच हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी, जिससे हमारे समोसे का टेस्ट बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। और अब इसमें हम डाल देंगे हमारे आलू, जिनको हमने हल्का हल्का मैश कर लिया है। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे गरम मसाला अच्छे से सारे मसाले को हमने आलू में मिला लेना है। लगभग 2 मिनट तक हमने इसको चलाना है। और अब इसमें हमने डाल दिए हैं फ्रोज़न मटर। फ्रोज़न मटर को भी हमने अच्छे से हमारे मसाले में मिला लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। अगर आप नॉर्मल मटर यूज़ करना चाहते हैं तो पहले आप उसमें एक भाप लगा सकते हैं। अगर आप नॉर्मल मटर को डायरेक्ट ही आलू के मसाले में मिलाएंगे तो वो अच्छे से पकेंगे नहीं। और अब मसाले में हम डालेंगे एक कटोरी कटा हुआ पनीर, थोड़े से काजू, थोड़े से किशमिश। और अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से हमारे मसाले में मिला देंगे। तो इस तरीके से जब हम समोसे बनाएंगे तो बिल्कुल बाजार जैसे हमारे समोसे तैयार होंगे फ्रेंड्स। तो आलू का मसाला हो गया है हमारा बिल्कुल रेडी। इसको हम चूल्हे से नीचे उतार लेते हैं। और अब हम हमारे आटे को चेक करते हैं। तो एक बार आटे को हमने फिर से अच्छे से गूंथना है। इससे जो हमारा आटा है एकदम परफेक्ट तैयार हो जाएगा। आटे के हम छोटे छोटे गोले बनाएंगे। कढ़ाई को हमने चूल्हे के ऊपर फिर से रख दिया है और इसमें हमने डाल दिया रिफाइंड ऑयल। और आटे की अब हम लोइयों को अच्छे से बेल लेंगे। और बेलने के बाद हमने बीच में से रोटी को 2 हिस्सों में काट देना है। और अब इनको हम एक अलग थाल में रखते जाएंगे। इसी तरह हमने आटे की सभी लोइयों को बेल लेना है और तैयार कर लेना है। और अब चारों तरफ हम इस तरह से पानी लगाएंगे और अब इसको इस तरह से हम समोसे की शेप देंगे। थोड़ा थोड़ा हल्के हाथों से हम इसको प्रेस करते हुए, और अब इसमें हम डाल देंगे हमारे समोसे की जो हमने फीलिंग बनाई थी आलू वाली, वो आलू की फीलिंग को हमने अच्छे से समोसे के अंदर भर देना है। और अब समोसे को इस तरह से बंद कर देना है।
अगर आप समोसे का साइज़ बड़ा रखना चाहते हैं तो आप बड़ा samosa भी बड़ी लोई तैयार करके और उसको बड़ा बेल कर भी तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरह से फ्रेंड्स हम सभी समोसों को हमारे को तैयार कर लेंगे। सभी समोसों को फ्रेंड्स इसी तरह से हमने तैयार कर लेना है। अगर आप एक बार में सभी समोसों को बेलना चाहते हैं तो आप एक बड़ी लोई तैयार करके उसमें कट लगा के भी समोसे तैयार कर सकते हैं। वो तरीका हम आपको आने वाली वीडियो में ज़रूर बताएंगे। ये samosa हम साइज़ में थोड़ा बड़ा बना रहे हैं तो हमने इसको बड़ी लोई से तैयार किया है और इसमें हमने आलू का स्टफिंग भी ज़्यादा भरा है। और अब इसको हम बंद कर देंगे। तो रिफाइंड हो गया है हमारा अच्छे से गर्म और इसमें हम डाल देंगे हमारे समोसे जो कि हमने तैयार कर रखे हैं। आँच को अब हमने धीमी कर देना है। धीमी आंच पे हमने समोसों को पकाना है फ्रेंड्स। अगर हम ज़्यादा तेज आंच पे समोसों को पकाएंगे तो बाहर से तो हमारे समोसे जल जाएंगे और अंदर से जो मैदा है वो कच्ची रह जाएगी। तो धीमी आंच पे ही हमने समोसों को तैयार करना है। तो समोसे हो गए हैं हमारे बिल्कुल तैयार फ्रेंड्स। इसी तरह से हम हमारे बाकी के समोसों को भी तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने बढ़िया हमारे समोसे तैयार हो रहे हैं, बिल्कुल खस्ता खस्ता। और अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे गोल्डन ब्राउन होने के बाद।
तो फ्रेंड्स, हमारे खस्ता समोसे बिल्कुल तैयार हैं। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना ना भूलें। Thank.